अखलेस यादो जैसे उनको सुनाई नहीं दे रहा था कि उन बता रहे थे कि हमको सुनाई नहीं दे रहा है इंशालला ताला उनको वास्तों में सुनाई नहीं देगा और दिखाई भी नहीं देगा उनकी वो हस्र होने वाली है यह 2022 के बाद तो मुद्दा मुद्दा दोनों ह हिजाब क्यों नहीं है अगर योगी बाबा भगवा कलर पहन कर सरकार चला सकते हैं एक समीधानिक पत पर बैट कर भगवा कलर पहन कर जो है मुकमंतरी बने है उत्तर पर देश के क्या एक मुसल्मान की बच्ची हिजाब पहन कर कॉलेज के अंदर नहीं जा सकती है क्यों नहीं करते हैं मजलूमों के लिए लिए हक के लिए बात करते हैं अल्ला ताला हमें सो दो सो एजेंट ऐसे और दे दें मेटिया बॉइज आपके साथ अल्फराश शेख और आज हमारी टीम मौजूद है उत्तर पिर्देश के जिला फैजाबाद में आयोद्या में और विदान सबा लगती है रुदाली आज जनता से जानेंगे 2022 विदान सबाच नाफ को लेकर यहां की जनता क्या मूड है किन MiDol को लेकर यहां की जनता वोट देने वाली है 2017 में यहां से समाजवादी पार्टी और बीजे पी में कड़ा मुकाबला हुआ था 2022 में किन मुद्दो को लेकर और किस किस के बीच में यहां से मुकाबला देखने को मिलेगा है काफी सारे लोग यहां पर मौजूद है उन्हीं से जानेंगे काम काम मुहम्मीव वर्सव मुचा घ्राइब है किया मुचा वो सबस्पा नहीं है मुखाबला इतनी समय इस सरकार को हटाने का है और इस सरकार को अकेले ना सपा हटा पाएगी ना बसपा हटा पाएगी ना कॉंग्रेस हटा पाएगी अगर हटा पाएगे तो सारी पार्टियां मिलकर हटा पाएगे जिसमें मजलिद इत्यादुन मुसलिमीन भी है तो इस सरकार को तो जानाता है और सभी मिलकर हटाएंगे वैसी की पार्टी हटा सकती है कहा जा रहे हैं कि सबसे ज़्यादा मजबूत जो गड़ बंधन है वो अखलेश यादव का है और वो हटाएंगे जीच सकती है और ना कॉंग्रेस ना बसपा जीच सकती है जब यह देश सेकुलर है यह तमाम सेकुलर पार्टियां है कहती है हम सेकुलर पार्टियां है और भारत्य जन्ता पार्टी धर्म की राजनीत करती है तो जब तक यह तमाम सेखुलर पार्टी एक नहीं होगी तब तक भारत्य जन्ता पार्टी को हटा नहीं पाएंगे यहां से भारते जनता पार्टी के राम चंदर विधाया के हैं, मुकाबला दिया था अली जादी ने, तो 2022 में यहां से आपके कैंडिडेट हैं, शेहर अफगान, कितनी मजबूत हैं देखिए, रुदावली का जो मामला है, यहां बिलकुल तज़्वीर 2017 से बिलकुल उलट है 2017 में जो रुदी मिया समाजवादी पार्टी से चुनाव लल लाए थे, वो भोजन समाज पार्टी से चुनाव लल लाए हैं, जो राम चंदर यादो भारते जनता पार्टी से चुनाव लल लाए थे, अब उनके सामने आनन सेन यादो आ गये हैं चुनाव ललने, तो जो य बासता है आनन सेन यादो और शेर अफगन का और इंशाला शेर अफगन भाई इस रुदावली विदान सभा में बहुत करारे ओटों से जितने वाले हैं समाजवादी पार्टी में अखिलेश आदफ के करीबी दोस्त कहे जाते हैं करीबी हैं बहुत जादा वाले अखिलेश आदफ ने उनका ही टिकेट काट दिया देखिए ये इसारे लोक जो है मौका प्रस लोग है इनूने हमारे उटो को फुटबॉल बना दिया है कभी बसफम जाते है कभी अधर जाते है कभी हम इधर जाते हैं कभी उधर जाते हैं लेकिन इस बार रिदावली की जंता ने पूरा मन बना लिया है कि शेरकवन भाई को विधायक बना के लखनों बेजना है किन मुद्दों पर यहां के विकास के मुद्दों बजाएंगे जो अभी तक यहां पिछड़ा पंतारे दौली में वो सारी चीजों को दूर करें हमाई शेरकवन भाई समाज बीजेपी के जब विदायगों नहीं काम नहीं बिलकुल ने किया है आप चल के देख लिजए अगर कहीं किया हो तो बताइए समाजवादी को मौका नहीं झाएंगे समाजवादी बहूत मौके मिल चुके हैं यहां से उन्होंने कुछ नहीं किया इसलिए अब एमाईयम की बार है कसीम एमाईयम यह समाज बार देखिए इस टाइम रुदोली बिधान सभा नहीं पूरे उत्तर परदेश में खाली एमाईयम चलेगा पहले हम लोग सभा सभा वाले थे सभा को हमेशा हम लोगों ने जिताया है ओड दिया है लेकिन जब पत्रकार अखलेश आदों के पास पहुंचे हिजाब के लिए तो उनको आवाज नहीं आ रही थी यह वह बोले Хिजाब के बारे में उनको जब आवाज नहीं आ है तो इस टाइम लोगों को आवाज नहीं आ रही है सभा की तरफ दे पूरा उत्तर पर्देश का जितने मुसलमान हैं या हिंदू भाई सब लोग समर्धन कर रहे हैं इस टाइम एमाईयम को और एमाईयम को हम लोग ओड़ देंगे इंशाला कहा तो यह जा रहा है कि मुद्दा हिजाब का नहीं है मुद्दा विकास का है मुद्दा गरीबी का है लेकिन मुद्दे की बात करें अगर तो हमारे हिसाब से हम अपनी पहले रुदावली की बात करेंगे रुदावली में तो कोई ना भाजपा वालों ने विकास किया है ना पर हम से अभगण को देखना चाहते है माईयम की तरब से मुद्दा विकास ही हिजाब है? मुसल्मान की बच्ची हिजाब पहन कर कॉलेज के अंदर नहीं जा सकती है क्यों नहीं जा सकती है यह भारत देश इस देश का समीधान हर किसी को इजादत देता है अपने मजभब को फॉलो करने का तो हमको क्यों रुखा जाता है हिजाब हिजाब क्यों नहीं पहनने दिया ज तो आप हिजाब के ओपर क्यों विरोध कर रहे हैं या मुसलमानों ने कभी यह नहीं कहा कि आप आप देख लिए इस देश के अंदर हिंदू-मुसलमान सभी धर्म-जात के लोग रहते हैं लेकिन यह बताइए जब भी आप किसी सरकारी सरकारी आफिसों में चले जाए थाने के अंदर मंदिर बनी हुई है मुसलमानों ने कभी विरोध नहीं किया कि थानों के अंदर मंदिर क्यों बनी है सबके टेक्स के पैसे से देश चलता है ना वो थाने चलते हैं मुसलमानों के पैसे से भी चलता है टेक्स से चलता है ना कि हिंदू को पैसे से नहीं चलता तो कि अंदर मंदिर क्यों बनाई गई है मां मस्जीद भी बनाई जाए ना कि वैसी साहब मुसलमानों को भड़का रहे हैं और इजाब-इजाब कर रहे हैं काम की बात कि देखिए समाजवादी पार्टी और अखलेस यादो जैसे उनको सुनाई नहीं दे रहा था कि उन बता रहे थे कि हमको सुनाई नहीं दे रहा है इन्शाला उनको वास्तों में सुनाई नहीं देगा और दिखाई भी नहीं देगा उनकी वह हस्र होने वाली है यह 2022 के बार इस सुमाजवादी का नाम निशान मिटने वाला है। समाजवादी का नामो निशान मिटने वाला है। आप देखते रहें, उनको जब हमारे मुद्दी नहीं दिखाई देते हैं ना हिंजाब का मुद्धा ना तीन तलाक का मुद्धा, isto मुशल्मान 70 सालों से लगबग समाजवादी को जितने भी फरजी सेकुलर पार्टियां है सब को सपोर्ट कर रही है क्या मिला है मुसल्मान को अगले शादों को हिजाब के नाम पर कोई पत्रकार पूछता है तो सुना ही नहीं देता है किस हिसाब से हम समाजवादी का सपोर्ट करेंगे किस हिसाब से हम जो है और फरजी सेकुलर पार्टियों का सपोर्ट करें हमेशा हर फरजी सेकुलर पार्टियों ने हमें मुसल्मानों को ठगा है अब हमको एक आप्शन एक हमारा जो है लीडर आया है असाद उद्दीन अवैची साहब इंशालला जितना हो सकेगा उतना इनको सपोर्ट किया जाएगा और आप देखिएगा पहली सीट इंशालला रिदौली विधान सभा से हम M.I.M. के खाते में जा रही है अब कह रहे हैं कि मुसल्मानों के लिए काम नहीं हो रहा है लेकिन मुसल्मान जो यहां से समाजवादी पार्टी के नेता हैं जाए वो रूश्दी में हो या लिगड के विदाय को मंच से धक्के जा रहे हैं उसके बावजूद भी समाजवाधी पर्टी के साथ कौन मुसल्मान जा रहे हैं वो ऐसे मुसल्मान है जिनके पापी पेट का सवाल है सर यह पेट की आख बहुत बुरी होती है इन्होंने प्रवजीबों का दर्द जो है महसूस होगा तो इन्शालला मेरा दावा है इस बात को आपको इन फर्जी पर पार्टी ओं सेकुलर पार्टी को जो है सपोर्ट नहीं करेंगे जो आप कहे रहे हैं जो मुसल्मान समाजवादी पार्टी को मैं यहीं रुदौली बिधान सभा की बात बता रहा हूं चुनाओं से पहले जम नामंकर नहीं हुआ था तो यह जो हाज हाती की सवारी करे हुए बैठे हैं हवैली वाले सहाब यह कहते थे रुदावली के मुसल्मानों से मुसल्मानों ये चुनाओ जीने और मरने का है जिन्दगी और मौत का चुनाओ है समाजवादी पार्टी को ओड़ देना मैं आपके चैनल के मादियम से उस हवेली वाले साहब से भी पूछता हूँ और बता आपको जवाब भी दे रहा हूँ कि अब क्या हुआ अब उत्तर परदेश का मुसल्मान क्या करे अब जिन्दगी मौत का सवाल नहीं है आप अपने मुफाद के लिए बहुजन समाज पार्टी में चले चुनाओ डलने के लिए अब जिन्दगी मौत का सवाल नहीं है अब रुदावली का मुसल्मान तुमको और दे दे हाथी के ऊपर दे अब जिन्दगी मौत का सवाल नहीं है भाजपा नहीं आएगी अब इनसे कोई सवाल पूछे तो मुसल्मान जो समाजवादी पार्टी बहुजन समाज पार्टी के अंदर है वो अपनी निजी मुफात के लिए है ना कि पूरी उम्मत पूरी कौ के लिए नहीं है अगर अपनी कौम के लिए सोचता तो आज रुजदी में बहुजन समाज पार्टी से चुनाओना लौला होते है शेयर अपगन की मदद करकर अपनी कौम के लोगों को जिता कर एक अच्छा मैसेज देते कि मैं कौम परस्त हूं और रुदावली वालों का स दिम्मेदारी के साथ एक चीज़ कह रहा हूं कोई भी इनसान हो चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसल्मान हो वो पब्लिक को दिखाने के लिए जो है माते पर अगट टीका लगा ले कोई मुसल्मान माते पर टीका लगा ले या हिंदू मुसल्मान को दिखाने के लिए सर पर ट बना लेंगे हमारे दलित भाई को बेखुब बना ले तो अब ऐसा होने वाला नहीं है इंशाला रिदॉली विदान सबा में या जहां भी जो हम हैं अब ऐसा कभी नहीं हो सकता यह सिफ और सिफ बहरूपिया हो सकते हैं मुहमम्द इसलाम नам है अली जैदी नेता हैं या राम चंदर नेता है या श्यर अफ द्बाई कोना नेता है क्यों मदद करेंगे क्यों सत्तर सालों से हमने इन को ओड़ दिया हमको क्या मिला भाई कुछ नहीं मिला हमने सपा को ओड़ दिया बसपा को ओड़ दिया कुछ नहीं मिला सत्तर सालों सिर्फ हमें जो है तमाम जगे जगे लड़ाई जगड़े और दंगे फसाद केला कुछ हमारे हाथ थोड़ी ल मुसल्मान मुत्हिद हो चुका अलामदूल्ला अला का शुकर है कि मीम की सपोर्ट कर रहा है और हमाई आपके चैनल से हमारी अपील है लोगों की लोग सपोर्ट करें और जो है ओड़ दें बस मैं इतने कहना चाहूँ मैं कह रहा हूँ अगर माली जाएवसी साब ऊट काटते हैं या भी जयपी के एजेंट कहते हैं लोग तो मैं अल्ला से दुआ करूंगा ऐसे सौ-डौ-सौ एजेंट और दे दे ला जो कम से कम मुसल्मानों के हक के लिए बात करते हैं मजलूमों के लिए हक के लिए बात करते हैं अल्ला ताला हमें 100-200 एजेंट ऐसे और दे दें तो यह रुदॉली विधानसाब है यहां की जनता को हमने सुना आपने मुद्धे इनों ने बताए हैं लेकिन 2022 में रुदॉली की जनता किसे अपना विधायक चुनेगी यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा इस पूरी रिपोर्ट पर आपकी क्या कुछ राय बन रही है मैं कमेंट करके जरूर बताएए शुक्रिया